तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं सैमसंग के मोबाइल में या सैमसंग का कोई सा भी मोबाइल या कोई सा भी एंड्रॉयड मोबाइल हो, उसके अंदर दोस्तों होता क्या है, कुछ टाइम बाद नेट पहले तो सही चलता है, कुछ टाइम बाद धीरे धीरे नेट स्लो हो जाता है, या बोल सकते हैं कि नेट की स्पीड बहुत स्लो हो जाती है। कभी कभार तो इतनी स्लो हो जाती है कोई वीडियो अगर आप प्ले करते हैं यूट्यूब पर तो वो तक प्ले नहीं होती, बट ऊपर आपको नेटवर्क फुल रहते हैं और नेट चल भी रहा होता है, बट नेट की स्पीड नहीं आ रही होती। दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स बताने वाला हूँ जिसको करने से आपकी जो नेट की प्रॉब्लम है वो काफ़ी हद तक सॉल्व हो जाएगी, या बोल सकते हैं पूरी हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। ये कभी कभी कभार किसी मोबाइल पे नहीं सपोर्ट करेगी, बट 99% मोबाइल पे अगर आप ये टिप यूज़ करेंगे तो आपकी इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, जो कि मैंने खुद आजमाई हुई है। उसके बाद आपको ये सोल्यूशन बताने वाला हूँ। जो मैं आपको बताने वाला हूँ ये सैमसंग के मोबाइल में बताने वाला हूँ, बट यही सेटिंग आप अगर दूसरे मोबाइल पे करेंगे वहाँ कुछ अलग जगह मिलेगी सेटिंग, बट सेम सेटिंग वहाँ करेंगे तो आपको सोल्यूशन वहाँ पर भी डेफिनेटली मिल जाएगा। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इसके लिए आपको सबसे पहले जो टिप करना है या सबसे पहले जो काम करना है, आपको जाना है अपने मोबाइल के कोई से भी ब्राउज़र पे, कोई से भी आपको अपने मोबाइल के ब्राउज़र पे जाना है। पहले तो आपको यहाँ से अपना पूरा नेट ऑफ कर देना है। टिप के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का नेट को ऑफ कर देना है। नेट को ऑफ करने के बाद आपको कोई सा भी ब्राउज़र को खोलना है, चाहे गूगल क्रोम हो या आपका इंटरनेट एक्सप्लोरर हो या आपके सैमसंग के मोबाइल में जो इंटरनेट होता है ब्राउज़र, आपको उस पर जाना है ब्राउज़र की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ नीचे की तरफ जाओगे, आपको एक वहाँ पर ऑप्शन मिलेगा। आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के, ये हर जगह मिल जाएगा। यहाँ पर आपको जाना है डिलीट ब्राउजिंग डाटा के अंदर। यहाँ पर आपको ब्राउजिंग डाटा का छोड़ के कैचेस और कुकीज़ को पूरी तरह से डिलीट कर देना है। तो ये आपको हर ब्राउज़र पे मिल जाएगा, आपको उसको कर देना है डिलीट। डिलीट करने के बाद उसके बाद जाना है आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में। मोबाइल की सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है या कनेक्शन पे। कनेक्शन पे जाने के बाद आपको जाना है मोबाइल नेटवर्क पे। तो अब थोड़ा सा आप देखेंगे स्लो है। मोबाइल नेटवर्क पे जाने के बाद आपको जाना है वहाँ पर, ये ऊपर तो पहले आपको फोर जी सेलेक्ट कर लेना है, जिसकी भी आप नेट चला रहे हैं उसको आपको फोर जी पे कर लेना है उस सिम को। उसके बाद आपको नीचे जाना है एक्सेस पॉइंट नेम में आपको दिख रहा होगा। यहाँ जाने के बाद आप जिस सिम से नेट यूज़ कर रहे हैं, तो मैं सेकंड से यूज़ करता हूँ तो मैं सेकंड पे आ गया हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट आप देखेंगे यहाँ पर एक ए पी एन पे क्लिक है और क्लिकड है। आपको इसको कर लेना है यहाँ पर थ्री डॉट्स में जाके रीसेट, रीसेट टू डिफ़ॉल्ट पे करके इसको यहाँ से कर देना है। आपको जैसे ही ओके करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट में ये रीसेट होके ऑटो सेव हो जाएगा। उसके बाद आप मोबाइल नेट को स्पीड को चला के देखिएगा, अगर आपको लगता है कि इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई, काफ़ी हद तक इसी सेटिंग करने से आपकी जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि मैं अधिकतर में ऐसा ऐसा इशू होता है तो मैं सिर्फ इतना ही करता हूँ और मेरे मोबाइल की जो नेट की सेटिंग्स है पूरी तरह से क्लियर हो जाती है और अच्छा मेरा नेट वर्किंग करने लग जाता है। आप देखेंगे अब नेट वर्किंग अच्छा हो गया है मेरा। बट इसके बाद भी अगर आपके साथ इशू आ रहा है, आपका इंटरनेट वर्किंग नहीं कर रहा, जो मैं लास्ट टिप बता रहा हूँ जो कि बहुत ही बेस्ट टिप है, इसके करने के बाद तो आपको कोई सेटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर इसके बाद भी अगर आपका नेट नहीं चलता है तो डेफिनेटली आपके सिम नेटवर्क की प्रोवाइडर की ही दिक्कत रहेगी। तो आपको करना क्या है, इसके लिए अगर सैमसंग यूज़र है तो आपको जाना है अपने मोबाइल के अकाउंट एंड बैकअप में, और यहाँ पर आपको मिलेगा रीसेट वाला ऑप्शन। जो रीसेट वाले ऑप्शन पे जाने के बाद यहाँ जाना है आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग। ये ध्यान रखिएगा दोस्तों, आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग ही करना है और कुछ रीसेट नहीं करना, सिंपल रीसेट नेटवर्क सेटिंग। अगर आप कोई दूसरे मोबाइल यूज़र है तो आपको वहाँ पर सर्च मार लेना है सेटिंग के बाहर जाके रीसेट सेट नेटवर्क सेटिंग का। यहाँ पर आपको पर्टिकुलर उस सिम को सिलेक्ट कर लेना है जिस सिम से आप नेट चलाते हैं, और आप वहाँ पर आप देखेंगे, आप यहाँ पर देखेंगे आपको बता भी रहा है wifi, mobile network, mobile data और ब्लूटूथ की आपकी सारी सेटिंग डिलीट हो जाएंगी रीसेट सेटिंग करने के बाद। सिंपली आपको यहाँ से कर देना है उसको रीसेट सेटिंग पे क्लिक। यहाँ पर आपको अपना पिन, जो भी आपका पिन या पैटर्न जो भी डाला है आपको वो डालना है, और उसके बाद वो रीसेट हो जाएंगे, आपके सारा नेटवर्क रीसेट हो गया है। तो अभी ये रीसेट नेटवर्क हो चुका है। अब आप यूज़ करेंगे तो आपको फ़र्क खुद ही लग जाएगा, आपकी नेट की स्पीड में भी फ़र्क आ जाएगा और जो ब्राउजिंग स्पीड है दोनों ही बेस्ट हो जाएंगी। दोस्तों ये जो टिप बताई है मैंने खुद अपने मोबाइल में यूज़ करी हुई दोस्तों, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस टिप से आपको फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ, या आपको लगता है कि ये टिप मैंने सही बताई या नहीं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक भी फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।